लुधियाना में हेक्टिक कैंपेनिंग चल रही है क्योंकि पंजाब में इलेक्शन है, देश भर में इलेक्शन है और हमारे साथ हैं आम आदमी पार्टी के जो कैंडिडेट हैं Ashok Parashar. अशोक जी, 2022 में आप लड़े थे आम आदमी पार्टी से, आपको एमएलए बनाया गया लुधियाना सेंट्रल से, अब एमपी क्यों बनना चाहते हैं आप?
मैं नहीं बनना चाहता लोगों का। और सरदार भगवंत सिंह मान जो मुख्यमंत्री पंजाब हैं, उनको लोगों ने बोला जाकर भी ये आदमी एक हलके में अच्छा काम कर रहा है, इसको बड़ी जिम्मेवारी दो। और मेरे को नौ हलकों की जिम्मेवारी मिली है, मैं लोगों के बीच में आ रहा हूँ। अगर लोग चाहेंगे मेरे को, अगर मेरी सेवा लिखी हुई तो ये लोगों की सेवा करूँगा। यहाँ रुक के यही देख रहा हूँ, यहाँ कोई राजनीति लोग नहीं आते इनके पास, वह वोटें लेते हैं। ये ऐसे गांव हैं, मैं पीछे से आ रहा हूँ, ऐसे गांव हैं यहाँ दस दस साल जो एमपी जीत के गए हैं, जो अभी भाजपा में चले गए, बिट्टू बेअंत सिंह का पोता, वो दस साल इनको शक्ल नहीं दिखाया दोबारा। ऐसे राजनीति लोगों से ये लोग परेशान हो गए हैं। तब मेरे जैसे को वहाँ सेंटर से यहाँ भेजा गया है नौ हलकों की सेवादार बनाकर।
आपने बात की रवनीत बिट्टू की कि उन्होंने कुछ नहीं किया है दस साल यहाँ पे लुधियाना के लिए, तो अब राजा वड़िंग भी आ गए हैं, चंडीगढ़ से यहाँ पर आ गए हैं, कांग्रेस के जो प्रधान हैं, लुधियाना से लड़ने के लिए। इसको किस तरह देखते हैं? अभी दो कांग्रेसी, पुराने कांग्रेसी लड़ रहे हैं, राजा वड़िंग तो कांग्रेसी हैं लेकिन रवनीत बिट्टू अब जो है वो,
अरे ये थोड़ी है अभी गिद्दड़बाहे से आकर लुधियाना की पचास लाख की आबादी है, यहाँ कोई कांग्रेसी नहीं है, सब कांग्रेसी ये खत्म हो गए लुधियाना के अंदर। वोटें किससे दिलाएंगे अगर अकेला राजा वड़िंग कांग्रेसी रह गया। अगर पंजाब प्रदेश कांग्रेस का प्रेसिडेंट है तो ये थोड़ी बात है, पचास लाख कांग्रेस ही नहीं पसंद कर रहे अंदर से। आज आया है लुधियाना में, ये देखो पीछे मेरे को दस दिन हो गए गांव में घूमते हुए। जितने लोग आज मेरे पीछे यहाँ हैं दस दिन में, वहाँ आज वो पहली दफ़ा आया, लोग उसको बोल रहे हैं अभी वापस जाओ गिद्दड़बाहा में। एक सौ अस्सी किलोमीटर कौन जाएगा आदमी काम कराने के लिए? जहाँ दिल करे लोगों के, गरीबों की वोटें ली, पौने पाँच साल फिर सो गए जाकर, फिर जा दो महीने के बाद फिर आ गए, इनके हाथ जोड़ो पाँव पकड़ो, चलो फिर राजनीति करो। ये कोई थोड़ी है, काम करो। ये लोग अपने मत का दान देते हैं, इनसे दान लेके जाते हो, इनका काम किसने करना है? दान कितनी बड़ी चीज है, दान अगर मत का दान देते हैं ये लोग, काम किसने करना है? इनको पूछ के देखो, जो दस साल इन लोगों ने बनाया रवनीत बिट्टू को, वो आकर यहाँ एक दफा भी शक्ल दिखाया। आज भाजपा की अमित शाह और मोदी से टिकट लेके फिर लुधियाना में आ गए। कांग्रेसियों ने दरवाजे बंद कर लिए, उनका फोन नहीं उठाया पौने पाँच साल, आज फिर का भाजपा की टिकट लेके आ गए। ऐसे राजनीति नहीं चलेगी। अभी हमारे बच्चे बहुत सियाने हैं।
आपकी सरकार है पंजाब में, किस एजेंडा पे आप लुधियाना में अब इलेक्शन लड़ रहे हैं आप?
सबसे पहले तो लुधियाना का मेरा विधानसभा में यही क्वेश्चन था तो मेरी ड्यूटी शायद यहाँ तब लगी है। पहले एक सवाल सबसे पहले होगा, लुधियाना की जब पाँच लाख की आबादी थी तब का एक हॉस्पिटल बना है। कितनी सरकारें आई हैं, कितनी चलेगी, पचास लाख का शहर बन गया, पाँच लाख से पचास लाख की आबादी का शहर बन गया, एक भी हॉस्पिटल नहीं किसी ने बनाया। जिस दिन मेरे को सेवा मिल गई लुधियाना लोकसभा की, सबसे पहले मेरा निशाना इस बात पर होगा भाई एक बड़ा पीजीआई जैसा हॉस्पिटल लुधियाना को ला के देना है। लुधियाना इंडस्ट्री का हब है, हौजरी का हब है, पंजाब का दिल है। लोगों के दिल को अगर मजबूत रखेंगे तभी पंजाब मजबूत रहेगा और देश मजबूत रहेगा। धन्यवाद।
Thank you. सो ये थे Ashok Parashar जो कि लुधियाना से आम आदमी पार्टी के कैंडिडेट हैं और क्लियरली बताया कि राजा वड़िंग यहाँ आउटसाइडर हैं और रवनीत बिट्टू को भी उन्होंने बोला है कि उन्होंने 10 साल कुछ नहीं किया। क्या होगा ये लुधियाना के वोटर तय करेंगे, लेकिन अभी कैंपेन जो है हेक्टिक जो है लुधियाना में चल रही है। लुधियाना से कैमरा पर्सन गुंजीत के साथ असीम बस्सी, आज तक।